हेलो दोस्तों, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत। मैं आपके अपने चैनल Aim Education Safar पर आशा करता हूँ सभी लोग ठीक होंगे। दोस्तों, आज मैं आपको world geography का एक महत्वपूर्ण टॉपिक पढ़ाने जा रहा हूँ जिसका नाम है प्लेट टेक्टोनिक, प्लेट विवर्तनिकीय। यदि आपने इस chapter को ठीक तरीके से अध्ययन कर लिया तो इससे संबंध जो भी chapter आप, आप पढ़ेंगे, देखेंगे, वो आपको बहुत आराम से समझ जाएंगे, क्योंकि ये पृथ्वी का एक ऐसा पार्ट है, एक मतलब पृथ्वी संबंधी एक, एक ऐसा chapter है जिस पर कई chapter निर्भर हैं। जैसे वॉल्केनो, ज्वालामुखी क्यों आते हैं, भूकंप क्यों आते हैं, मिनरल्स वगैरह, इन सब की जानकारी मोस्टली, मोस्टली आपको इसी, यही chapter है जो बेस है, आधार है। मित्र, इसकी मैं एक से दो वीडियो बनाऊंगा, आप दोनों वीडियो देख लेंगे, उसके बाद मैं वॉल्केनो पढ़ाऊंगा। इन दोनों वीडियो से आपको, अगर आप ठीक तरीके से देख लेते हैं बगैर स्किप किए हुए, तो मैं जानता हूं आपका बेस लगभग 99.99% क्लियर हो जाएगा। आपसे अनुरोध है कि सबसे पहले इस chapter को ठीक से देखें और एक बेहतरीन नोट्स बनाएं, ये मेरा आपसे अनुरोध भी है। और मेरा सेशन आपको अच्छा लगता है तो प्लीज़ आपसे गुजारिश है कि मेरे चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल पर सेलेक्ट कर लें, क्योंकि इस चैनल के माध्यम से मैं जीएस के ऑल सब्जेक्ट जैसे history, geography, polity, economics, general science तथा करंट अफेयर की कक्षाएं बिल्कुल निःशुल्क देता हूं। अगर आप ऐसा कर लेते हैं तो मेरा नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहेगा और मेरी वीडियो आपके जीवन के लिए बहुत ही लाभदायक सिद्ध होंगी। तो आइए मित्र मिलकर के इस सब का प्लेट टेक्टोनिक सिद्धांत।
प्लेट
प्लेट टेक्टोनिक सिद्धांत हम सबसे पहले देखेंगे। जैसे एक भूगोलवेत्ता का नाम आता है, एक, एक भूगोलवेत्ता वेत्ता का नाम, नाम आता है एफ आर टेलर। कहीं पर टेलर भी लिखा हुआ आता है, होता है। एफ आर टेलर का मानना है, एफ आर टेलर का क्या मानना है कि यह मानते हैं कि जो पृथ्वी हमारी, पृथ्वी पर ये पृथ्वी पर जो महाद्वीप हैं, उस, उस समय इन्होंने महाद्वीप को प्लेटों की संज्ञा दी। क्या ये प्लेट है, क्या ये प्लेट है, और ये प्लेटें एक दूसरे से दूर जा रही हैं। क्या हो रही है? एक दूसरे से दूर जा रही है। और यह भी बताया, इसका प्रमुख जो कारण बताया वो चंद्रमा का जो ज्वारी बल है वो इनको एक दूसरे को अलग कर रहा है। जैसे देखिएगा, जैसे ये हमारी पृथ्वी है, ये क्या है मित्र? पृथ्वी है हमारी, ये हमारी अर्थ है। इस पर जो प्लेटें हैं, क्या हैं? प्लेटें हैं, वह चंद्रमा के ज्वारी बल के कारण के कारण एक दूसरे से दूर जा रही है। क्या हो रहा है? एक दूसरे से दूर जा रही है। अब देखिएगा, यह पृथ्वी है, इन्होंने क्या बताया कि ये जो इसके समुद्र, इसके चारों तरफ ये पानी है, हमारी पृथ्वी है, इसके दो भाग हैं। ये क्या है? दो भाग हैं। इन्होंने जो ऊपर वाला भाग है, जो ऊपर वाला भाग है उसे लारेसिया, लारेसिया या अंगारालैंड कहा था। क्या कहा था? लारेसिया बोला था या अंगारालैंड, बात एक ही है। जो उत्तर की तरफ पृथ्वी का भाग है उस, उसे इन्होंने लारेसिया या अंगारालैंड, इन जो शब्द हैं इनको मित्र आप याद रखिए, ये पूछे जाते हैं एग्जाम की दृष्टि से, बहुत महत्वपूर्ण हैं। इन्हें लारेसिया या अंगारालैंड कहा गया। जबकि जो दक्षिण की तरफ ये, ये वाला जो भाग है, पृथ्वी का दूसरा वाला भाग है, इसे गोंडवाना लैंड कहा गया। क्या कहा गया? गोंडवाना लैंड कहा गया। क्या कहा गया? गोंडवाना लैंड कहा गया। इनका अपना एक मानना है, एफ आर टेलर का। एफ आर टेलर का मानना है कि जो पृथ्वी है, पृथ्वी पर जो प्लेटें हैं वो एक समय इस तरीके से थी, इकट्ठी थी, लेकिन चंद्रमा के ज्वारी बल के कारण इसमें दरार आ गई और दरार के कारण ये दो भागों में बट गया, जिसे ऊपर वाले भाग को क्या कहते हैं? लारेसिया कहते हैं या अंगारा लैंड कहते हैं, या दक्षिणी वाले भाग को क्या कहते हैं? गोंडवाना लैंड कहते हैं। इन्होंने जो प्रमुख कारण बताया वो चंद्रमा का ज्वारी बल के कारण, चंद्रमा का ज्वारी बल बताया कि इसके कारण ये सब घटनाएँ हो रही हैं, क्योंकि चंद्रमा का ज्वारी बल है वो महाद्वीपों को एक दूसरे से अलग कर रहा है। क्या कर रहा है? अलग कर रहा है। इनके जो सिद्धांत है, इनका जो सिद्धांत है इसे महाद्वीपीय प्रवाह सिद्धांत कहा जाता है। एफ आर टेलर का जो सिद्धांत है प्लेट टेक्टोनिक के संबंध में, वो महाद्वीपीय प्रवाह सिद्धांत है।
महाद्वीपीय प्रवाह सिद्धांत। अगर आपसे पूछा जाता है कि महाद्वीपीय प्रवाह सिद्धांत किसने दिया है, तो एफ आर टेलर ने दिया है। किसने दिया है? एफ आर टेलर ने दिया है। और महाद्वीपीय प्रवाह सिद्धांत के अंतर्गत इन्होंने बताया कि पृथ्वी पर जो प्लेटें हैं वो एक दूसरे से दूर जा रही हैं। कैसी जा रही हैं? दूर जा रही हैं। इसका कारण उन्होंने ये बताया कि चंद्रमा का जो ज्वारी बल है वो इनको एक दूसरे से अलग कर रहा है। क्या कर रहा है? अलग कर रहा है। प्रारंभ में पृथ्वी इस आकार में थी, इधर इसके जो पानी जल था, जलमंडल था, और ये एक स्थलखंड था जो टूट करके दो भागों में बट गया। ऊपरी भाग को उन्होंने लारेशिया कहा और नीचे वाले भाग को गोंडवाना लैंड कहा। एफ आर टेलर का जो संबंध पूछा जाता है, अगर क्वेश्चन पूछा जाता है कि आप ये बताइए कि महाद्वीप प्रवाह सिद्धांत किसने दिया है, तो आप आराम से बता ले जाएंगे एफ आर टेलर ने दिया है। एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण है, आप इसे नोट कर लीजिएगा। अब देखिए, अब देखिए दूसरे भूगोल वेत्ता थे, उनके बारे में बताऊंगा मैं, जिनका नाम अक्सर आपने सुना होगा, वैगनर। क्या नाम है? वैगनर। वैगनर, वैगनर भूगोल वेत्ता ने बताया, इन्होंने सिद्धांत दिया, उस सिद्धांत का नाम था महाद्वीपीय विस्थापन का सिद्धांत। महाद्वीपीय विस्थापन का सिद्धांत। वैगनर ने कौन सा सिद्धांत दिया? महाद्वीपीय विस्थापन का सिद्धांत। यह क्वेश्चन पूछा जाता है मित्र कि वैगनर ने कौन सा सिद्धांत दिया था, तो आज के बाद आप बता ले जाएंगे महाद्वीपीय विस्थापन का सिद्धांत। और महाद्वीपीय प्रवाह का सिद्धांत किसने दिया था? वो टेलर ने दिया था। वैगनर ने क्या दिया, दिया है? महाद्वीपीय, महाद्वीपीय विस्थापन का सिद्धांत। आज की बात आप बता रहे जाएंगे, एक नंबर में क्वेश्चन पूछा जाता है। यदि आप यूपीएससी ऐसी, pcs जैसी और tgt, पीजीटी जैसी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो उसमें क्वेश्चन आना एक छोटी सी लाजमी सी बात है और वनडे एग्जाम में आने के इसकी प्रबल संभावना है। इसलिए एक क्वेश्चन आप याद रखेंगे कि महाद्वीपीय विस्थापन सिद्धांत किसने दिया है, तो आप बताए जाएंगे वैगनर ने। इन्होंने क्या बताया, समझिए इस बात को। इन्होंने अपने सिद्धांत में यह बताया, इन्होंने बताया जैसे ये पृथ्वी है, ये हमारी पृथ्वी है टोटल इस तरीके से, ठीक है। और वन सेकंड, ये हमारी पृथ्वी है और पृथ्वी इस तरीके से पहले एक स्थलखंड था। ये क्या था? स्थलखंड था। इसके चारों तरफ ये पानी है, जल है, जलमंडल है। इसको भी वैगनर ने अलग नाम दिया, ये जलमंडल है। समझिएगा, ये जो स्थलमंडल है, क्या ये स्थलमंडल है? इन्होंने वैगनर ने इसको पेंजिया कहा था। क्या कहा था? पेंजिया, पेंजिया कहा। समझिए मित्र, ये जो स्थलमंडल है, पहले पृथ्वी इस तरीके से थी और पृथ्वी को जो यदि आप ग्लोब पर देखेंगे तो सातों प्लेटें हैं, अगर आप इस तरीके से सबको मिला देंगे महाद्वीप को, तो उनकी आकृति इस आकार में हो जाएगी। इस आकार को वैगनर ने क्या नाम दिया? पेंजिया बोला। क्या कहा इसे? पेंजिया। और जो आपका जलमंडल है, ये क्या है मित्र आपका जलमंडल, इसे वैगनर ने पेंथलासा कहा। क्या कहा? पेंथलासा। इसे क्या नाम दिया? पेंथलासा नाम दिया। तो अगर क्वेश्चन पूछा जाता है कि पेंजिया क्या है, तो आज के बाद, आज के बाद आप बता ले जाएंगे कि पृथ्वी का जो स्थल मंडल है उसे पेंजिया कहा जाता है। पेंथलासा किसे कहा जाता है? तो पृथ्वी के चारों ओर जो जल है उसे पेंथलासा कहा जाता है। क्या कहा जाता है? पेंथलासा कहा जाता है। अब देखिएगा, कंडीशन ये हुई, कंडीशन यह हुई मित्र कि यह पृथ्वी, ये जो पृथ्वी थी, इन्होंने बताया, इन्होंने क्या बताया कि जो पृथ्वी है, पृथ्वी सबसे पहले दो भागों में टूटी थी, सबसे पहले दो भागों में टूटी थी। और टूटने का प्रमुख जो कारण उन्होंने बताया था, बताया वह पृथ्वी का घूर्णन बल और चंद्रमा का ज्वारी बल। इन्होंने अपना सिद्धांत दिया है, उसका बेस यह है कि सबसे पहले पृथ्वी का घूर्णन बल घूर्णन बल। दूसरा बताया चंद्रमा का ज्वारी बल, ज्वारी बल, ये इन्होंने बताया। इनका सिद्धांत है जो महाद्वीप प्रवाह विस्थापन का सिद्धांत, ये मोस्टली दो बातों पर निर्भर है। इन्होंने बताया पृथ्वी के घूर्णन बल के कारण और चंद्रमा की ज्वारी बल के कारण यह पृथ्वी दो भागों में टूट गई। क्या कहा, कितने भागों में टूट गई? दो भागों में टूट गई। जैसे ये वाला भाग देखिए मित्र, ये जो ऊपर वाला भाग है इसको इन्होंने अंगारा लैंड कहा, और जो नीचे वाला भाग था उसी तरीके से इसको गोंडवाना लैंड कहा गया, गोंडवाना लैंड कहा गया। जो ऊपरी वाला भाग था उसे अंगारा लैंड या यूरेशिया, या यूरेशिया, यूरेशिया या अंगारा लैंड कहा गया, और जो नीचे वाला भाग था उसे गोंडवाना लैंड कहा गया। कंडीशन ये हुई मित्र, अगर आप देखेंगे जो अंगारा लैंड है, अंगारा लैंड से, इस अंगारा लैंड से देखा जाए तो उत्तरी अमेरिका, जिसे आप देखते हैं मैप पर, उत्तरी अमेरिका का जन्म हुआ है, यूरोप का जन्म हुआ है, एशिया का जन्म हुआ है। किसका? उत्तरी जो अंगारा लैंड है या यूरेशिया है उससे उत्तरी अमेरिका का, उत्तरी अमेरिका बना, यूरोप बना, एशिया बना, यूरेशिया बना, यूरेशिया बना। उसके बाद देखेंगे कि जो गोंडवाना लैंड है, गोंडवाना लैंड से, इस गोंडवाना लैंड से मित्र आपका दक्षिणी अमेरिका, किसका निर्माण हुआ? दक्षिणी अमेरिका का निर्माण हुआ। उसके बाद अफ्रीका महाद्वीप का निर्माण हुआ। उसके बाद देखेंगे ऑस्ट्रेलिया का निर्माण हुआ, और विशेष रूप से प्रायद्वीपीय भारत का निर्माण हुआ।
तो प्रायद्वीप भारत का निर्माण किससे हुआ है? गोंडवाना लैंड से। अगर क्वेश्चन पूछा जाता है, हम भारत के संबंध में पढ़ेंगे, तो प्रायद्वीप भारत है उसका निर्माण किससे हुआ है? गोंडवाना लैंड से हुआ है। किससे हुआ है मित्र? गोंडवाना लैंड से हुआ है। ये क्वेश्चन पूछा जाता है तो आप बड़े आराम से कर ले जाएंगे। अंगारा लैंड से किसका निर्माण हुआ? उत्तरी अमेरिका, यूरोप, एशिया और यूरेशिया। जबकि आपका जो गोंडवाना लैंड है उससे किसका निर्माण हुआ है? और दक्षिणी अमेरिका है, अफ्रीका है, ऑस्ट्रेलिया है और प्रायद्वीप भारत है। इससे मिलकर के गोंडवाना लैंड का निर्माण हुआ है। अगर भारत के संदर्भ में पूछा जाता है तो आज, आज की बात आप बता ले जाएंगे कि प्रायद्वीप भारत का निर्माण किससे हुआ है? गोंडवाना लैंड से हुआ है। किससे हुआ है? गोंडवाना लैंड से हुआ है। आप मित्र इसका स्क्रीनशॉट ले लें। अब देखिए, मैं आपको मेन चैप्टर पर अब आता हूं। अभी आपको ये बताऊंगा कि ये प्लेटें हैं जिसे आप महाद्वीप कहते हैं, इसका निर्माण कैसे हुआ है, इनका निर्माण कैसे हुआ है वो आपको बताऊंगा मैं। तो सब इसको सब इसको आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा, इसके लिए आपने स्क्रीनशॉट ले रखा होगा मित्र। अब देखिए, इसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि जो प्लेटें हैं, प्लेटों का निर्माण कैसे हुआ है। जो प्लेटें हैं, प्लेटों का निर्माण कैसे, कैसे हुआ है वो आप देखिएगा। जैसे सबसे पहले हम देखते हैं जो पृथ्वी है, जैसे हम यहां पर पृथ्वी बनाते हैं और पृथ्वी का इतना भाग हम निकाल लेते हैं इधर, ये हमने निकाल लिया इस तरीके से। समझिए मित्र, यहां से क्वेश्चन आता है और डायग्राम बनाना बहुत आवश्यक है क्योंकि डायग्राम भूगोल की आत्मा है। देखिए मित्र, मैंने आपको बताया था कि पृथ्वी की, पृथ्वी को तीन भागों में बांटा गया है। सबसे पहले क्रस्ट है, ये क्रस्ट है, इसमें अपर क्रस्ट और लोअर क्रस्ट दो हैं। उसके बाद मेंटल वाला भाग है ये, और ये कोर है, इसे कोर कहते हैं, इसे मेंटल कहते हैं, इसे क्रस्ट कहते हैं। अब देखिएगा, समझिए मित्र, यहां पर देखते हैं हम कि जो क्रस्ट वाला भाग है, जो क्रस्ट है और क्रस्ट के जस्ट नीचे ये मेंटल है, ये वाला मेंटल, ये मेंटल, क्रस्ट और मेंटल का ये वाला भाग, क्रस्ट और मेंटल का ये वाला भाग, ये वाला कुछ क्रस्ट का मतलब क्रस्ट और मेंटल का ये वाला भाग, ये रेड से दिखाया है, मेंटल का ऊपरी भाग है, इसको लिथोस्फीयर कहते हैं। क्या कहते हैं? लिथोस्फीयर कहते हैं। ये वाला भाग क्या कहते हैं? लिथोस्फीयर कहते हैं। इसकी मोटाई लगभग 100 किलोमीटर से लेकर के 200 किलोमीटर तक है। कितनी है? 100 किलोमीटर से लेकर के 200 किलोमीटर है। अगर पूछा जाता है लिथोस्फीयर में क्या-क्या सम्मिलित है, तो क्रस्ट, संपूर्ण क्रस्ट और मेंटल का ऊपरी भाग, इसको क्या कहा जाता है? लिथोस्फीयर कहा जाता है। क्या कहा जाता है? लिथोस्फीयर कहा जाता है। मोस्टली देखा जाता है कि जो प्लेटें हैं, जो हमारी प्लेटें हैं, वो इसी महासागर हैं, सॉरी सागर हैं, या जो महाद्वीपीय प्लेटें हैं वो इसी के ऊपर टहल रही है, इसी के ऊपर टहल रही है। वो कैसे, तो मैं बताता हूं मैं। आपने, आपको मैंने बताया था कि जो स्विस महोदय, स्विस महोदय थे, स्विस महोदय थे, स्विस महोदयों ने पृथ्वी को तीन भागों में किस तरीके से बांटा था। जो ऊपरी वाला भाग था इस तरीके से, इसे सियाल बोला था उन्होंने, और इसको सीमा बोला था, और इसको निफे बोला था। क्या पता था? निफे। ये स्विस महोदय ने इस तरीके से भाग डिवाइडेशन किया था। और जो सियाल था उसे क्रस्ट कहते हैं, इसको मेंटल कहते हैं सीमा को, और इसको कोर कहते हैं। निफे को क्या कहते हैं? कोर कहते हैं। ये पूछा जाता है तो बता ले जाएंगे। यद्यपि पृथ्वी के संदर्भ में मैंने आपको पिछली वीडियो में बहुत विस्तृत तरीके से बता चुका हूं, आप जाकर के उसे एक बार जरूर देख लें। तो देखिएगा मित्र, मैं आपको बताता हूं मोस्टली यहां पर एक बात और पूछी जाती है, जो इसे लिथोस्फीयर कहते हैं, और जो जो मेंटल वाला भाग है ये वाला, ये कौन सा है, मेंटल वाला वाला भाग है, इसे मीजोस्फीयर भी कहते हैं। क्या कहते हैं, मीजोस्फीयर। क्या कहते हैं, मीजोस्फीयर कहते हैं। ये मित्र कुछ शब्द हैं जो आपको याद रखने पड़ेंगे। जो मेंटल वाला भाग है उसे क्या कहते हैं, मीजोस्फीयर कहते हैं। और जो कोर वाला भाग है ये वाला, उसे बायोस्फीयर कहते हैं। क्या कहते हैं, बायोस्फीयर कहते हैं। तो ये क्लियर हो गया, लिथोस्फीयर कैसे कहते हैं, मेजोस्फीयर कैसे कहते हैं और बायोस्फीयर किसे कहते हैं, ये आपको क्लियर हो चुका है। क्योंकि बायोस्फीयर कहते हैं वो कोरो कहते हैं, मीजोस्फीयर कहते हैं वो मेंटल कहते हैं, लिथोस्फीयर कहते हैं वो आपका क्रस्ट और मेंटल का कुछ भाग को लिथोस्फीयर कहा जाता है। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लें। अब देखिएगा, अब देखिए प्लेटों का कैसे निर्माण हुआ वो आपको बताता हूं। प्लेटों का निर्माण कैसे हुआ वो मित्र आपको बताता हूं। देखिएगा, जैसे ये हमारा लिथोस्फीयर है, क्या ये लिथोस्फीयर है, ये क्या है आपका लिथोस्फीयर है। लिथोस्फीयर क्या है वो मैं आपको बता चुका हूं जस्ट अभी। इसके नीचे, इसके नीचे ये वाला जो भाग है, इसके नीचे ये वाला भाग है जो रेड रेड अवस्था में आपको दिखा रहा हूं, ये तरल अवस्था में मित्र, कैसी अवस्था में, तरल अवस्था में। ये किस अवस्था में मित्र, तरल अवस्था में। जो लिथोस्फीयर है जिसकी मोटाई लगभग लगभग मैंने आपको बताई थी 100 किलोमीटर से लेकर 200 किलोमीटर तक। इसकी लंबाई मैंने आपको बताई थी, गहराई बताई थी लिथोस्फीयर की। उसके जस्ट नीचे आपको तरल अवस्था में एक मंडल मिलेगा, इसको, इसको स्थेनोस्फीयर कहते हैं। क्या कहते हैं, स्थेनोस्फीयर।
क्या कहते हैं मित्र? स्थेनोस्फीयर। आप ये बताइए ये तरल अवस्था में कैसे है? इसका कारण मैं बताता हूं। तो ये तरल अवस्था में इसलिए है क्योंकि जो हमारी पृथ्वी है, पृथ्वी पश्चिम से पूर्व दिशा में घूर्णन करती है। कैसे? पश्चिम से पूर्व दिशा में घूर्णन करती है। ऐसी कंडीशन में क्या होता है कि पृथ्वी के अंदर जो भी प्लेटें हैं, पृथ्वी को जिस तरीके से तीन भागों में बांटे, बांटा गया है, वो तीनों भाग एक साथ पृथ्वी गति नहीं करती, क्योंकि उनका जो डेंसिटी है वो अलग-अलग है, उनका जो घनत्व है वो अलग-अलग है, और घनत्व अलग अलग होने के कारण उनमें घर्षण पैदा हो जाता है। मूवमेंट के टाइम क्या होता है, एक घर्षण पैदा हो जाता है। तो यहां पर क्या पैदा हो गया है, एक घर्षण पैदा हो गया है। सबसे पहली बात क्या हुई है, घर्षण पैदा हुआ है। जब घर्षण पैदा होगा तो यहां पर क्या होगा, घर्षण पैदा होने से क्या होता है, रेडियो एक्टिव तरंगे, रेडियो एक्टिव तरंगें उत्पन्न हुई। मैंने आपको बताया, फिर समझिए, पृथ्वी है, पृथ्वी को तीन भागों में बांटा गया है। पृथ्वी पश्चिम से पूर्व दिशा की ओर घूमती है। ऐसी कंडीशन में इन तीनों भागों का क्रस्ट मेंटल कोर का डेंसिटी अधिक, मतलब जो घनत्व है वो कम होने के कारण उसमें घर्षण पैदा हो जाता है, और घर्षण के कारण ये अवस्था रेडियो एक्टिव तत्व उत्पन्न हो जाते हैं, तरंगें उत्पन्न हो जाती हैं, जिससे क्या होता है, टेम्परेचर उत्पन्न हो जाता है, तापमान उत्पन्न हो जाता है। क्या उत्पन्न होता है, तापमान उत्पन्न हो जाता है। और तापमान उत्पन्न होने से अब आप सोच रहे होंगे मित्र कि तापमान एक जगह सब जगह समान रहता हो, एक सब जगह कैसा रहता हो, समान रहता हो, तो सब जगह टेम्परेचर समान नहीं रहता है। इस तरीके से इसमें ये इस तरीके से गति करती रहते हैं, ये चैम्बर बन जाते हैं इस तरीके से। इसमें जो लावा है, इसमें ये क्या है मित्र, लावा है। ये क्या ये लावा है, ये गति करता रहता है, इस तरीके से चैम्बरों में गति करता रहता है। और जहां पर रेडियो एक्टिव तरंगें अधिक उत्पन्न होती हैं, ज्यादा प्रेशर बनाती हैं, वह अधिक तापमान उत्पन्न हो जाता है। और अधिक तापमान उत्पन्न होने के कारण कुछ क्षेत्र इस तरीके से उत्पन्न हो जाते हैं जहां पर ताप, तापमान बहुत अधिक है, और ऐसे क्षेत्रों को hot spot क्षेत्र कहा जाता है। क्या कहा जाता है, hot spot क्षेत्र कहा जाता है।
क्या कहा जाता है? hot spot क्षेत्र कहा जाता है। अर्थात जो एस्थेनोस्फीयर के अंदर ऐसा स्थान जहां पर टेम्परेचर बहुत अधिक होता है, क्या होता है? बहुत अधिक होता है, उन क्षेत्रों को hot spot क्षेत्र कहा जाता है। जब मित्र टेम्परेचर अधिक होगा तो प्रेशर भी अधिक होगा और रेडियो तरंगें इस तरीके से जो धरातल है, जो लिथोस्फीयर है, उसको इस तरीके से, इस तरीके से, इस तरीके से पुश कर देंगे। क्या कर देंगे? इस तरीके से बल लगा करके इस पर पुश कर देंगे। तरंगे क्या करेंगी? पुश कर देंगे, ऊपर की तरफ करेंगे। तरंगे इस तरीके से क्या कर देंगे? पुश कर देंगे। अर्थात यह क्रिया जहां पर जो लिथोस्फीयर कमजोर हुआ उस जगह पर क्या पड़ जाएगी? क्रैक्स पड़ जाएगी। इस तरीके से क्या पड़ जाएगी? क्रैक्स पड़ जाएगी। इस तरीके से ये प्लेटों का निर्माण हो जाएगा। इनको क्या कहा जाता है? इनको ही प्लेट कहा जाता है। इनको क्या कहा जाता है? प्लेट कहा जाता है। क्या है मित्र? ये प्लेट है। इनको क्या कहा जाता है? प्लेट कहा जाता है। प्लेटों का निर्माण कैसे हुआ वो मैंने आपको जस्ट आपको बताया। अब देखिए आप इसका स्क्रीनशॉट लीजिए, बता ले लीजिए। मैं आपको ये बताऊंगा प्लेटें कितने प्रकार की होती हैं, इनका आप स्क्रीनशॉट लीजिए। देखिए मित्र, यहां पर आपको एक बात और बताने की कोशिश करूंगा कि इन्हीं के माध्यम से ज्वालामुखी जैसी घटना उत्पन्न होती है, क्योंकि जहां क्रैक्स पड़ती है तो पाइप के रूप में या दरार के रूप में ये लावा होता है वो जमीन के अंदर से ऊपर की ओर निकलने लगता है। सॉरी, एस्थेनोस्फीयर से लिथोस्फीयर को तोड़ करके दरार के रूप में या पाइप के रूप में ये ऊपर की ओर निकलने लगता है। इसे हम पृथ्वी पर क्या कहते हैं? वॉल्केनो कहते हैं, ज्वालामुखी कहते हैं। और इसी और ये चैम्बर इस तरीके से घूम रही हैं, ये घूमने के कारण ये एक दूसरे टकराते हैं तो भूकंप जैसी स्थिति उत्पन्न हो जाती है। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए ताकि मैं प्लेटों के प्रकार बता सकूं आपको। अब देखिए प्लेटें कितने प्रकार की होती हैं, आपको ये बताऊंगा। देखिए प्लेटों के प्रकार के प्रकार देखिए प्लेटों के प्रकार में आप देखेंगे, सबसे पहले हम आकार में के अनुसार देखते हैं। आकार के अनुसार, आकार के अनुसार प्लेट कितने प्रकार की होती है। आकार के अनुसार देखा जाए तो प्लेट दो प्रकार की होती है। नंबर एक बड़ी प्लेट और छोटी प्लेट।
बड़ी प्लेट और छोटी प्लेट। बड़ी प्लेट कौन-कौन सी होती है, छोटी प्लेट कौन-कौन सी होती है, जस्ट मैं आपको बताऊंगा। उसके बाद देखेंगे नंबर दो पे देखेंगे हम प्रकार के आधार पर। प्रकार के आधार पर देखा जाए तो प्लेट दो प्रकार की होती है। नंबर एक धरातली प्लेट या महाद्वीपीय प्लेट, दूसरे नंबर पर होती है महासागरीय प्लेट, ओशियन प्लेट। इसे कहते हैं कॉन्टिनेंटल प्लेट, कॉन्टिनेंटल प्लेट, इसे कहते हैं ओशियन प्लेट, ओशियन प्लेट। तो प्रकार के आधार पर देखा जाए तो प्लेटें दो प्रकार की होती हैं, महाद्वीप प्लेट और महासागरीय प्लेट। आकार के आधार पर देखा जाए तो बड़ी प्लेट और छोटी प्लेट। मैं सबसे पहले बताता हूं महाद्वीप प्लेट और महासागरीय प्लेट। और भारत है हमारा, इंडिया है, वो किस प्लेट के तहत आता है वो भी आपको बताऊंगा। देखिए मित्र, जैसे ये लिथोस्फीयर है, ये लिथोस्फीयर है, यहां पर कंडीशन ऐसी होती है कि ये प्लेट है, इस तरीके से प्लेट बनती है, ये, ये एक अलग प्लेट है, ये एक अलग प्लेट है, ये एक अलग प्लेट है। चलो अलग अलग कर देते हैं, ये अलग हो गई, ये अलग हो गई। तो जिस प्लेट पर धरातल होता है, महाद्वीप होता है, ये इसे महाद्वीपीय प्लेट कहा जाता है। जिस प्लेट पर धरातल होता है, सॉरी, जिस प्लेट पर धरातल होता है उसे महाद्वीपीय प्लेट कहा जाता है। क्या कहा जाता है? महाद्वीप प्लेट कहा जाता है। और जिस प्लेट के ऊपर जल होता है, जिस प्लेट के ऊपर जल होता है उसे महासागरीय प्लेट कहा जाता है।
क्या कहा जाता है? महासागरीय प्लेट कहा जाता है। ध्यान दीजिए, ऐसी प्लेट जिसके ऊपर धरातल है उसे महाद्वीपीय प्लेट कहा जाता है, कॉन्टिनेंटल प्लेट कहा जाता है। और जिस प्लेट के ऊपर मोस्टली जल होता है उसे ओशियन प्लेट कहा जाता है, महासागरीय प्लेट कहा जाता है। और ऐसी प्लेट जिस पर जल भी होता है और महासागर भी होता है, सॉरी महाद्वीप भी होता है, स्थल भी होता है, ऐसी प्लेट जिस पर जल भी है, क्या जल भी है और स्थल भी है, दोनों हैं, तो ये कंडीशन ये देखी जाती है। अच्छा ये बताइए, तो इस प्लेट को आप क्या कहेंगे? इसको तो आपने बता दिया, इसे महासागरीय प्लेट कहते हैं, इसे महाद्वीपीय प्लेट कहते हैं। लेकिन ऐसी प्लेट जिस पर स्थलमंडल भी है और जलमंडल भी है, तो ऐसी प्लेट को आप क्या कहेंगे? तो ऐसी प्लेट के अनुसार को मित्र सबसे पहले ये देखा जाएगा कि इस प्लेट पर जल अधिक है तो जलमंडल कहा, मतलब महासागरीय प्लेट कहा जाएगा, और यदि स्थलमंडल अधिक है तो स्थलमंडलीय प्लेट कहा जाएगा उसे। यह सब क्षेत्रफल के ऊपर निर्भर करता है कि किसका क्षेत्रफल अधिक है, ये किस पर? क्षेत्रफल पर निर्भर करता है। किस पर निर्भर करता है? क्षेत्रफल पर निर्भर करता है कि ये प्लेट किस प्रकार की है। ये आपको क्लियर हुआ मित्र? अब देखिए, अगर आपसे पूछा जाता है जो भारतीय प्लेट है, भारतीय प्लेट है वो किस प्रकार की प्लेट है, अगर आपसे पूछा जाता है कि भारतीय प्लेट है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, समझिएगा कि भारतीय प्लेट है वो किस प्रकार की प्लेट है, तो आप, आप बहुत आराम से बता सकते हैं कि जो भारतीय प्लेट है वो महासागरीय प्लेट है। कैसी है? महासागरीय प्लेट है। भारतीय प्लेट है वो कैसी है? महासागरीय प्लेट है। क्योंकि जो ये वाली जो प्लेट है उस पर स्थलमंडल कम है, हिंद महासागर का आकार अधिक है, हिंद महासागर अधिक है और स्थलमंडल कम है, इसलिए इसे महासागरीय प्लेट कहा जाएगा। और ये अपनी जो भारतीय प्लेट है वो किसके तहत आती है? महासागरीय प्लेट के अंदर तहत आती है। वो इस प्रकार की है भारतीय प्लेट, अपना भारत।
आप इसे नोट कर लीजिए। अब मैं आपको बताऊंगा मित्र, जो बड़ी प्लेट है आकार के अनुसार बताऊंगा। आकार के अनुसार प्लेट दो प्रकार की बताई थी कि प्लेटें दो प्रकार की होती हैं, आकार के अनुसार प्लेटें दो प्रकार की होती हैं। तो सबसे पहले बड़ी प्लेट, बड़ी प्लेटों में देखा होगा आपने वर्ल्ड का मैप, लगभग आपने जानता हूं सभी लोगों ने देखा होगा। जैसे उत्तरी अमेरिकी, सॉरी अमेरिकी प्लेट, अमेरिकी प्लेट, अमेरिकी प्लेट में आप देखेंगे आपका उत्तरी अमेरिका प्लस दक्षिणी अमेरिका दोनों आते हैं, ये अमेरिकन प्लेट में आते हैं। उसके बाद अफ्रीकन प्लेट, उसके बाद देखेंगे अफ्रीकन प्लेट, ये सब प्लेटें हैं, यूरेशियाई प्लेट, यूरेशियाई प्लेट, यूरोपियन प्लेट, यूरोपियन प्लेट। उसके बाद देखेंगे प्रशांत महासागरीय प्लेट, प्रशांत महासागरीय प्लेट। उसके बाद अटलांटिक प्लेट। तो पृथ्वी पर ये छह सबसे बड़ी प्लेट है। अमेरिकन प्लेट, इस पर उत्तरी अमेरिका दक्षिणी अमेरिका आते हैं। अफ्रीकन प्लेट बड़ी प्लेट है। यूरेशियाई प्लेट, यूरेशिया इसमें यूरोप और एशिया आते हैं। यूरोपियन प्लेट है, प्रशांत महासागरीय प्लेट है और अंटार्कटिका प्लेट है। इस तरीके से देखा जाए जो पृथ्वी है इस पर छह प्रकार की बड़ी प्लेट पाई जाती है। उसके बाद छोटी-छोटी प्लेट की बात करें हम तो छोटी-छोटी प्लेटों में जैसे जैसे आप देखते हैं छोटी प्लेटों में उत्तरी अमेरिकी प्लेट, दक्षिणी अमेरिकी प्लेट, भारतीय प्लेट, यहां पर मित्र यूरोप, यहां पर लिख सकते हैं Australian plate, Australian plus plate, Australian plate. छोटी प्लेटों में ये आपकी बड़ी प्लेट है। उसके बाद छोटी प्लेटों में देखेंगे हम उत्तरी अमेरिकी प्लेट, दक्षिणी अमेरिकी प्लेट, भारतीय प्लेट, फिलीपींस प्लेट, जापानी प्लेट, ईरानी प्लेट, यूनानी प्लेट, मतलब छोटी छोटी प्लेट है ये। पश्चिमी प्रशांत महासागर प्लेट, पश्चिमी प्रशांत महासागर प्लेट, पूर्वी प्रशांत महासागर प्लेट, ये छोटी छोटी प्लेटें हैं। ये कैसी हैं? छोटी छोटी प्लेटें हैं। मोस्टली ये छह बड़ी वाली प्लेट हैं, इनको आप याद रखिए। दोस्तों मेरा सेशन अगर आपको अच्छा लगा हो तो आपसे गुजारिश है कि आप प्लीज़ मेरे चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, कमेंट्स करिए। इसका जो सेकंड पार्ट है उसको भी बहुत जल्द आपके सामने बनाऊंगा, पेश हो जाएगा। आप प्लीज़ इसके लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि जो वीडियो बनाऊं उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। आज के लिए इतना ही। थैंक यू, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।